नमस्कार साथियों, अपना जो है कि राजस्थान का जीके, उसमें अपना कला और संस्कृति, उसको हमने स्टार्ट कर रखा था। और अपना लोक देवता वाली क्लासें अपनी चल रही थी, उसमें अपना रामदेव जी, गोगा जी, बाबू जी, हड़बू जी सांकला और मेहा जी मांगलिया, ये जो प्रमुख लोक देवता थे तो वो अपने पिछली क्लासों में उनके बारे में पढ़ा। आज की क्लास में हम जो कि देवनारायण जी के बारे में, देवनारायण जी के बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। देवनारायण जी कौन थे, इनका जन्म कब हुआ, इनकी माता का क्या नाम था, पिता का क्या नाम था, इनकी समाधि कहाँ पर है, उन्होंने कौन कौन से कार्य अपने जीवन में किए कि देवनारायण जी को जो है कि याद किया जाता है। तो देवनारायण जी में अपने पास में देवनारायण जी, सबसे पहले बात करें जन्म की, तो देवनारायण जी का जन्म कब हुआ? जन्म इनका हुआ बारह सौ तैंतालीस ईस्वी मालासेरी की पहाड़ी। इनका जो जन्म है वो बारह सौ तैंतालीस ईस्वी मालासेरी की पहाड़ी, गोट गोटा दड़ावत आसिंद भीलवाड़ा में क्या हुआ, इनका जन्म हुआ। देवनारायण जी का जन्म बारह सौ तैंतालीस ईस्वी। इसको याद करने का तरीका क्या है, डायरेक्ट जैसे एक दो तीन और चार, यानी बारह सौ तैंतालीस ईस्वी। जन्म इनका कब हुआ, बारह सौ तैंतालीस ईस्वी, मालासेरी की पहाड़ी, गोटा दड़ावत आसींद भीलवाड़ा में इनका क्या हुआ, जन्म हुआ। इनका जो मूल नाम था, मूल नाम इनका था उदय सिंह। देवनारायण जी का जो मूल नाम था वो उदय सिंह था। इनकी माता, इनकी माता की बात करें तो इनकी माता थी सेढू खटियाणी। इनकी माता का क्या नाम था, सेढू खटियाणी था। इनके पिता, इनके पिता का नाम था सवाई भोज। सवाई भोज इनके पिता का नाम था। इनके पिता का नाम स सवाई भोज। इनकी माता का नाम भी स से स्टार्ट होता है। इनके पिता का नाम भी क्या होता है, स से स्टार्ट होता है। इनके पिता का नाम सवाई भोज और इनकी माता का नाम सेडू खटियाणी था। और इनकी जो पत्नी थी, प से पत्नी और प से क्या था, पीपल दे। इनकी पत्नी का नाम पीपल दे था। थार नरेश जयसिंह की क्या थी, पुत्री थी। जो पीपल दे थी वो थार नरेश जयसिंह की क्या थी, पुत्री थी। और जो देवनारायण जी है, ऐसा माना जाता है कि देवनारायण जी विष्णु का अवतार थे। किसका अवतार थे? विष्णु का अवतार थे। पुत्र का नाम क्या था? पुत्री का नाम था, पुत्र का नाम था बाला और पुत्री का नाम था बाली। बाला और बाली। देवनारायण जी के एक पुत्र बाला था और पुत्री का नाम क्या था, बाली था। ये विष्णु का अवतार थे। इनकी पत्नी का नाम पिप्पल दे था। थार नरेश जय सिंह की क्या थी, ये पुत्री थी।
इनके पिता सवाई भोज थे, माता इनकी सेडू खटियाणी थी। इनका मूल नाम था उदय सिंह और इनका जन्म बारह सौ तैंतालीस ईस्वी मालासेरी की पहाड़ी गोटा दड़ावत आसीन भीलवाड़ा में क्या हुआ, इनका जन्म हुआ। देवनारायण जी का गोत्र था बगड़ावत। इनका जो गोत्र था वो था बगड़ावत और जाति इनकी थी गुज्जर। गुज्जर इनकी जाति थी और इनका गोत्र था बगड़ावत। वंश की बात करें तो ये नागवंशी थे। इनके वंश की बात करें, देवनारायण जी जो है कि नागवंशी थे। ऐसा माना जाता है कि ईंटों एवं नीम के पत्तों की पूजा की जाती है। देवनारायण जी ने ईंटों और नीम के पत्तों से एक आयुर्वेदिक एक दवा का निर्माण किया। इन्हें आयुर्वेद का जनक भी कहा जाता है। पूजा किनकी होती है? ईंटों की और नीम के पत्तों की क्या होती है? पूजा होती है। और देवनारायण जी की समाधि देवमाली, देवमाली स्थान पर क्या है? देवनारायण जी की समाधि है। इनकी मृत्यु कहाँ हुई? देवमाली अजमेर या ब्यावर के आसपास स्थान है देवमाली, वहां पर क्या हुई? इनकी मृत्यु हुई। देवनारायण जी, भगवान देवनारायण जी को आयुर्वेद का लोक देवता कहा जाता है। जो भगवान देवनारायण जी थे उनको आयुर्वेद का लोक देवता कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि इन्होंने ईंट और नीम के पत्तों से एक दवाई तैयार की, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? आयुर्वेद के लोक देवता कहा जाता है। और इन्होंने जो दवाई बनाई उस दवाई से सबसे पहले अपनी पत्नी पीपल दे का क्या किया? इलाज किया। इन्होंने जो दवा बनाई उस दवा से सबसे पहले उनकी जो पत्नी थी पीपल दे, उनका क्या करवाया? उन्होंने क्या किया? इलाज किया। उसके बाद में उन्होंने नीम के पत्तों एवं ईंटों से आयुर्वेद की नई पद्धति बनाई। ईंटों का प्रयोग किया और नीम के पत्तों का और ईंटों का प्रयोग किया और आयुर्वेद की एक नई पद्धति का क्या किया इन्होंने? विकास किया। इसलिए इनको आयुर्वेद का लोक देवता भी कहा जाता है। किनको? देवनारायण जी को। ये विष्णु का किसका अवतार थे? विष्णु का अवतार थे। आगे अपने पास में देवनारायण जी के पिता, देवनारायण जी के पिता कौन थे? सवाई भोज। पिता कौन थे? सवाई भोज सहित ये चौबीस भाई थे। ये गायों की रक्षा करने के लिए बिनाय अजमेर के शासक, बिनाय कहाँ के? अजमेर के शासक दुर्जन साल से युद्ध करते हुए वीर गति को प्राप्त हुए। देवनारायण जी के जो पिता थे सवाई भोज सिंह, वो जो है कि दुर्जन साल से युद्ध करते हुए बिन्हाई अजमेर में क्या हो गए? वीर गति को प्राप्त हो गए। और देवनारायण जी ने बिन्हाई के शासक दुर्जन साल के साथ युद्ध करके अपने पिता सहित चौबीस बगड़ावत भाइयों की हत्या का क्या लिया? बदला लिया। ऐसा माना जाता है कि देवनारायण जी के पिता सवाई भोज थे, वो चौबीस बगड़ावत भाई थे, चौबीस भाई थे, इसलिए इसलिए इनको चौबीस बगड़ावत भाई कहा गया। और देवनारायण जी ने दुर्जन साल को मारकर अपने पिता सहित चौबीस बगड़ावत भाइयों की जो मृत्यु हुई थी उसका क्या लिया? बदला लिया।
और स्वयं ब्यावर के निकट देवमाली नामक स्थान पर, कहाँ पर? देवमाली नामक स्थान पर लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हो गए। तो इनके समाधि कहाँ पर है देवनारायण जी की? देवमाली नामक स्थान पर। ब्यावर के पास एक स्थान है देवमाली, वहां पर जो है कि देवनारायण जी लड़ते हुए क्या हो गए? वीर गति को प्राप्त हो गए। और देवनारायण जी ने अपने छोटे भाई महेंद्र को विनायक का शासक बनाया। इनके देवनारायण जी के छोटे भाई थे महेंद्र, उनको क्या किया? विनायक का शासक बनाया। विनायक के शासक पहले दुर्जन सिंह थे, दुर्जन सिंह को देवनारायण जी ने मार दिया। मार भाई थे महेंद्र को विनायक का क्या बना दिया? शासक बना दिया। और देवनारायण जी की मृत्यु देवमाली नामक स्थान पर लड़ते हुए क्या हो गए? वीर गति को प्राप्त हो गए। तो इनकी जो समाधि या मृत्यु कहाँ हुई? देवमाली नामक स्थान पर हुई। जन्म इनका मालासेरी की पहाड़ी गोट मांगतोल आसिंद भीलवाड़ा में हुआ। इनका मूल नाम की बात करें तो उदय सिंह, माता इनकी सोडू सेडू और पिता इनका सवाई भोज, पत्नी पीपलदे, विष्णु का ये अवतार थे। पुत्र और पुत्री की बात करें तो बाला और बाली, बाला इनके पुत्र का नाम, बाली इनके पुत्री का नाम। ये गोत्र इनका था बगड़ावत, जाति इनकी गुज्जर और किस वंश से थे? ये नागवंशी थे। इनको आयुर्वेद का लोक देवता कहा जाता है क्योंकि इन्होंने ईंटों से और नीम के पत्तों से एक आयुर्वेद की पद्धति का निर्माण किया और उस पद्धति का निर्माण करके सबसे पहले अपनी पत्नी पीपलदे का क्या किया? इलाज किया। देवनारायण जी के पिता सहित सवाई भोज सहित कितने भाई थे? चौबीस बगड़ावत भाई थे। सवाई भोज विनायक के शासक दुर्जन साल के साथ युद्ध करते हुए क्या हो गए? वीर गति को प्राप्त हो गए। सवाई भोज सिंह सहित चौबीस बगड़ावत भाइयों की मृत्यु का क्या लिया? बदला लिया। और देवनारायण जी स्वयं लड़ते हुए ब्यावर के निकट देवमाली नामक स्थान पर क्या हो गए? वीर गति को प्राप्त हो गए। और देवनारायण जी के छोटे भाई थे महेंद्र, महेंद्र को क्या कर दिया? विनायक का शासक बना दिया। ये सबसे इंपॉर्टेंट बातें हैं किसके बारे में? देवनारायण जी के बारे में। तो इस स्लाइड को आप सबसे पहले अपनी कॉपी में नोट करें, स्वयं के प्रॉपर नोट्स बनाएं और बार बार इसका क्या करें? रिवीजन करें। फिर हम अगली स्लाइड की ओर चलते हैं। आगे आगे अपने पास में है देवनारायण जी के प्रमुख मंदिर। देवनारायण जी के प्रमुख मंदिर कौन कौन से हैं, कौन कौन सी जगह पर है? तो सबसे पहले जो प्रमुख मंदिर है वो कहाँ पर है? जहाँ पर देवनारायण जी का जन्म हुआ वहीं पर क्या है? देवनारायण जी का सबसे प्रमुख मंदिर है। मंदिर कौन सा है? मालासेरी की पहाड़ी, गोटा द्रावत, आसींद, भीलवाड़ा। ये जो मंदिर है देवनारायण जी का सबसे प्रमुख मंदिर है। देवनारायण जी का जन्म यहीं पर हुआ बारह सौ तैंतालीस ईस्वी में। इसके अलावा यहाँ पर इनके क्या है? प्रधान पीठ है। जहाँ पर इनका जन्म हुआ है वहाँ पर इनकी क्या है? प्रधान पीठ है। और ईंटों के और नीम के पत्तों की क्या होती है? पूजा होती है, क्योंकि देवनारायण जी ने ईंटों का और नीम के पत्तों का प्रयोग करके एक आयुर्वेद की पद्धति का निर्माण किया। इनको इसलिए देवनारायण जी को आयुर्वेद का लोक देवता भी कहते हैं। इनका जो मेला है, मेला इनका बढ़ता है भाद्र शुक्ल एकादशी के दिन। भाद्र शुक्ल एकादशी के दिन इनका क्या होता है?
देवनारायण जी का मेला बढ़ता है और इनको भोग लगता है। भोग की बात करें तो भोग इनको राबड़ी, छाछ और दलिया, इनका इनको क्या चढ़ाया जाता है? भोग चढ़ाया जाता है। देवनारायण जी को राबड़ी, छाछ और दलिया का भोग चढ़ाया जाता है। मेला इनका भाद्र शुक्ल सप्तमी के दिन बढ़ता है। ईंटों की और नीम के पत्तों की क्या होती है? पूजा होती है। इनका जो प्रमुख मंदिर है या इनके जो प्रधान पीठ या प्रधान मंदिर है वो क्या है? मालासेरी की पहाड़ी, गोटा दरावत, आसींद, भीलवाड़ा। इसके अलावा इनके अन्य मंदिर भी है। अन्य मंदिर देवधाम जोधपुरिया, ये क्या कहाँ पर है? निवाई टोक में है। देवधाम जोधपुरिया इनका अन्य मंदिर है जो निवाई टोक में है। इसके अलावा देव डूंगरी, देव डूंगरी कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर इनका मंदिर है देव डूंगरी। नंगला जहाज, अगला मंदिर इनका है नंगला जहाज, वो कहाँ पर है? भरतपुर में है। तो ये देवनारायण जी के क्या है? प्रमुख मंदिर है। पहला मंदिर मालासेरी की पहाड़ी, गोटा जड़ावत, आसींद, भीलवाड़ा। दूसरा मंदिर है देवधाम जोधपुरिया, कहाँ पर है? निवाई टोक में। इसके अलावा देव डूंगरी कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। नंगला जहाज कहाँ पर है? भरतपुर में। ये जो मंदिर जैसे देवनारायण जी में देव देव आ रहा है, इसमें भी क्या आ रहा है? देवधाम देव आ रहा है। इसमें भी देव डूंगरी देव आ रहा है। तो देव डूंगरी कहाँ है? चित्तौड़ में है। देवधाम जोधपुरिया कहाँ है? निवाई टोक में है। नंगला जहाज इनका जो मंदिर है वो कहाँ है? भरतपुर में है। और मालासेरी के पहाड़ी गोटा दरावत आसीन भीलवाड़ा में इनका क्या है? प्रधान मंदिर या प्रमुख मंदिर है, जहाँ पर ईंट के और नीम के पत्तों की क्या होती है? पूजा होती है। हर वर्ष भाद्र शुक्ल सप्तमी के दिन क्या होता है? इनका मेला बढ़ता है और इनको राबड़ी का, छाछ का और दलिया का क्या होता है? भोग चढ़ाया जाता है। इसके अलावा देवमाली अजमेर में, देवमाली जो गाँव है वो कहाँ पर है? ब्यावर के पास कहाँ है? अजमेर में है, जहाँ पर गुज्जर समाज के गुज्जर समाज के सभी घर हैं कच्ची ईंटों के होते हैं, क्योंकि इन्होंने ईंटों की पूजा की जाती है तो इनके जो घर है वो किनके हैं? कच्ची ईंटों के बने हुए हैं। और देवनारायण जी के पिता सवाई भोज का मंदिर कहाँ पर है? आसींद भीलवाड़ा के अंदर है। देवनारायण जी के जो पिता है उनका मंदिर आसींद भीलवाड़ा के अंदर है। और देवनारायण जी का जो मंदिर है वो कहाँ पर है? मालासेरी की पहाड़ी गोटा जड़ावत में है। तो ये भी पूछ सकते हैं कि देवनारायण जी के पिता जो सवाई भोज थे उनका मंदिर कहाँ पर है? उनका मंदिर है आसींद भीलवाड़ा के अंदर। और देवमाली नामक स्थान है ब्यावर के पास अजमेर में, वहाँ पर गुज्जर समाज के जितने भी घर है वो किन के बने हुए हैं? कच्ची ईंटों से क्या है? निर्मित है। इसके अलावा अपने पास में भगवान देवनारायण जी के जीवन पर आधारित एक फिल्म बनी, एक फिल्म बनी है देवनारायण जी के जीवन पर आधारित क्या है? एक फिल्म बनी है जिसमें भगवान देवनारायण जी का की भूमिका, जिसमें भगवान देवनारायण जी की भूमिका पूर्व विधायक व सांसद नाथू सिंह गुर्जर ने निभाई। यानी कि देवनारायण जी के जीवन पर एक फिल्म बनी है, उस फिल्म में देवनारायण जी की जो भूमिका है वो किसने निभाई है? विधायक व सांसद नाथू सिंह गुर्जर ने देवनारायण जी की क्या है भूमिका निभाई है। तो इस स्लाइड में आपको क्या क्या याद रखना है? देवनारायण जी के प्रमुख मंदिर कौन कौन से? सबसे प्रमुख मंदिर है मालासेरी की पहाड़ी कोटा दरावत आसीन भीलवाड़ा में है, जहाँ पर इनके प्रधान पीठ भी है। ईंटों की और नीम के पत्तों की क्या होती है? पूजा होती है। भाद्र शुक्ल सप्तमी के दिन हर वर्ष क्या बढ़ता है? इनका मेला बढ़ता है। इनको छाछ का, राबड़ी का और दिल्ली का क्या होता है? भोग इनको चढ़ाया जाता है। इनके अन्य मंदिरों की बात करें तो देवधाम जोधपुर या निवाई टोक में है। अन्य मंदिर देव डूंगरी कहाँ पर है? चित्तौड़ में है। इनका एक मंदिर नंगला जहाज कहाँ है? भरतपुर में है। इसके अलावा देवमाली अजमेर में गुज्जर समाज के जितने भी घर है वो कच्ची ईंटों से क्या है? निर्मित है। और देवनारायण जी के जो पिता सवाई भोज है उनका मंदिर कहाँ पर है? आसीन भीलवाड़ा में है। और देवनारायण जी के जीवन पर आधारित एक फिल्म बनी जिसमें देवनारायण जी की भूमिका पूर्व विधायक व सांसद नाथू सिंह गुर्जर ने निभाई। तो ये देवनारायण जी के बारे में क्या है? इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें हैं। यहीं से अपने को एग्जाम में क्या होता है? प्रश्न पूछा जाता है। तो इस स्लाइड को आप अपने कॉपी में नोट करें, खुद के प्रॉपर नोट्स बनाएं, बार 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 इसको क्या करें, वीडियो को देखें और चीज़ों को क्या करें, याद करने की कोशिश करें। तो चलो इसका स्क्रीनशॉट लो, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलो आज के लिए इतना ही, बाकी हम मिलते हैं अगली क्लास में। आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को इसके बारे में बताएं ताकि सब क्या कर सकें, इसका फ़ायदा उठा सकें। और जितना हो सके आप स्वयं के खुद के नोट्स बनाएं, स्लाइड को देखें, वीडियो को देखें और कॉपी और पेन से अपने स्वयं के नोट्स बनाएं ताकि एग्ज़ाम में आपको, आपको रिवीजन करने में क्या रहे, आसानी रहे। चलो मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you for watching this video.